हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल मिश्रा स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Education Lover में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा होगा कि Kartar के Notes से Physics पढ़े। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल सही देखा है। मैं आपको के सी सी यानी Kartar coaching center के नोट्स से आपको Physics की स्टडी कराऊंगा। जैसा कि आपको पता है कि मैंने Air Force एग्जाम दो दो बार क्रैक कर रखा है और मैंने Kartar coaching center patna में इसकी स्टडी की थी। तो चूंकि अब मेरी एज लिमिट क्रॉस हो चुकी है, अब वो हमारे सारे स्टडी मटेरियल वेस्ट हो जाएंगे, तो मैंने सोचा क्यों ना आपकी हेल्प की जाए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया है थंबनेल पर कि मैं आपको Top 3000 MCQ कराऊंगा जो कि Kartar coaching center के नोट्स से होंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको सिर्फ MCQ कराऊंगा, न्यूमेरिकल्स मैं नहीं कराऊंगा आपको। तो न्यूमेरिकल्स के लेकर कोई इशू नहीं करना। और अगर आपको न्यूमेरिकल्स डिस्कस करने होंगे तो टेलीग्राम पर मेरा Education Lover चैट ग्रुप है, वहाँ पर जाकर आप इसे डिस्कस कर सकते हैं एक दूसरे के बीच। तो फ्रेंड्स, सारी डाउट्स आपकी क्लियर हो जानी चाहिए स्टार्टिंग में ही। और मैं डेली बेसिस पर आपको 50-50 क्वेश्चन कराऊंगा। और फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात कि अगर व्यूज आने लगे, अच्छे व्यूज आएंगे, आप लोगों का प्यार और सपोर्ट बना रहा, अच्छे व्यूज आएंगे तो मैं आपको क्वेश्चन की सीरीज को और बढ़ा दूंगा। आप सिंपल सा सोचो, आप कहीं गए स्पीच देने, आप स्पीच देने गए और आपको सुनने के लिए केवल 2-4 लोग हो तो आपको स्पीच देने में मज़ा नहीं आएगा। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके फैला देना, ताकि मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आ सकूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, अपने वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले आप नोट्स से थोड़ा दर्शन कर लो, नोट्स से मिल लो किस तरह की नोट्स है। तो आप आपको सिंपल सा दिख रहा होगा objective type questions air force and navy, और नीचे आपका Kartar coaching center दिख रहा होगा या Kartar coaching center का लोगो है जो कि मैंने अभी 2 सेकंड पहले आपको स्क्रीन पे दिखाया था। उसके बाद मैं आपको इसकी कंटेंट दिखा देता हूँ। तो इसके Physics के कंटेंट आपको कुछ इस तरह शो हो रहे होंगे। सबसे पहले आपका Unit and Dimension चैप्टर है, मैं इसे थोड़ा जूम कर देता हूँ, एक सेकेंड। सबसे पहले आपका Units and Dimension है, उसके बाद स्केलर एंड वेक्टर। और फ्रेंड्स, मैंने इससे खुद स्टडी की थी, इसलिए आपको यहाँ पे पेन मार्क, पेंसिल मार्क वगैरह देखने को मिलेंगे, तो आप इसे इरिटेट मत होना क्योंकि यह नोट्स है, स्टडी किया हुआ नोट्स है, कोई फ्रेश नोट्स नहीं है। तीसरा चैप्टर मोशन है, मोशन में आपके 100 क्वेश्चन है और इस साइड मैंने सारे में जितने जितने क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन मैंने लिख रखे हैं। इस तरह से मैं आपको सारी कंटेंट पहले दिखा देता हूँ। इस तरह से मेरे पास टोटल 18 चैप्टर है सोलर सिस्टम एंड यूनिवर्स करके, और टोटल 18 चैप्टर में कुल 3000 प्लस MCQs हैं आपके पास। तो मैं सारे MCQ करवा दूंगा आपको, आपको केवल न्यूमेरिकल्स नहीं कराया जाएगी, न्यूमेरिकल्स स्क्रीन पे शो करा दिया जाएगा। उसके बाद जब यह नोट्स खत्म हो जाती है तो उसके बाद मैं आपको एस के जो कि श्री कृष्णा है, इसकी नोट्स से भी मैं आपको प्रॉपर, प्रॉपर स्टडी करा दूंगा। थोड़ी सी lip sync mistake proper study करा दूंगा, जो कि NDA Navy Air Force के लिए है। ये सारे भी नोट्स मेरे पास अवेलेबल है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो, व्यू जाएंगे तो मैं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको प्रोवाइड करूँगा। और फ्रेंड्स, करतार के Physics के अलावा मैं आपको करतार की बुक से, करतार की बुक से आपको इंग्लिश, इंग्लिश की जो प्रैक्टिस सेट होती है, इंग्लिश की सेट करतार की बुक से आपको मैं करवा रहा हूँ, उसकी भी वीडियो हमारे चैनल पर आ रही है, तो उसे भी जरूर देखें। और उसके अलावा इन करतार की इंग्लिश की बुक से ही चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज भी सेट आ रहे हैं, तो उन्हें भी जरूर ज्वाइन करें, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। अंतिम दिनों में यह स्टडी करना आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने कंटेंट में देखा था कि आपका पहला चैप्टर Unit and Dimension है, तो Unit and Dimension के क्वेश्चन आपके सामने प्रेजेंट है। और आपका पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी राशि मूल राशि नहीं है, यानी which of the following quantity is not a fundamental quantity. अब आप Air Force की स्टडी कर रहे हैं तो फंडामेंटल क्वांटिटी, डिराइव्ड क्वांटिटी के बारे में आपको पता ही होगा। तो मैं सीधे आपको मैं, मैं बता रखा है कि मैं आपको सीधे MCQ question और आंसर बताते हुए निकल जाऊंगा, आपको वो सारे डिटेल्स थ्योरी यहाँ पे पढ़ने को नहीं मिलेगी। तो आपके क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर हो जाएगा कि volume is not a fundamental quantity. आपका अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर टू है, which of the following is fundamental quantity, यानी निम्न में कौन सी मूल राशि है। तो आपको बताना है निम्न में से कौन सी राशि मूल राशि है। तो आपके चार ऑप्शन है, इनका राइट आंसर हो जाएगा लुमिनस इंटेंसिटी, यानी ज्योति तीव्रता आपकी मूल राशि यानी फंडामेंटल क्वांटिटी है। आपका अगला प्रश्न है question number third, which of the following is derived quantity, यानी निम्न में से कौन व्युत्पन्न राशि है। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा area is a derived quantity, it is not a fundamental quantity. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर है आपका which of the following is not derived quantity, यानी निम्न में से कौन व्युत्पन्न राशि नहीं है। आपके यहाँ पे चार ऑप्शंस हो रहे हैं, आपको इसका राइट आंसर बताना है। तो आपको सीधे दिख पा रहा होगा कि amount of substance is not a derived quantity, it is a fundamental quantity. Question number five है, मैंने आपको पहले ही बता रखा है, मैं आपको थ्योरी कुछ नहीं कराऊंगा, सिर्फ MCQ question और आंसर, क्योंकि लास्ट टाइम में इसी तरह से प्रिपरेशन की जाती है। अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ आप मत पढ़ो, आप सिंपल सा अब स्टडी करो, मतलब MCQ याद करो। मूल मात्रक के उदाहरण नहीं है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, which is not an example of fundamental unit, तो cube metre is not an example of fundamental units. Question number six है, एसआई पद्धति में मात्रकों की संख्या कितनी होती है? The number of units in SI system is, तो एसआई पद्धति में मात्रकों की संख्या सात होती है, सेवन। निम्न में कौन मूल मात्रक है? क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, which of the following is a fundamental units, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number one, kelvin is a fundamental units. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। आप यहाँ पर नीचे देखो, मेरे कोचिंग का सब कुछ लिखा है, Kartar coaching center PVT LTD।
यह से कॉरपोरेशन ऑफिस मखनिया कुआं पटना आठ लाख चार। तो इसमें कोई फ्रॉड वाली बात नहीं है। मैं आपको प्रॉपर यहाँ पे आप लोगो देख पा रहे होंगे Kartar coaching center का, यहाँ पे आपको लोगो दिख रहा होगा, आप गूगल पर जाके सर्च कर लो, इसी टाइप का आपका लोगो दिखेगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, एसआई पद्धति में संपूरक मात्रकों की संख्या कितनी होती है। और फ्रेंड्स आपको मेरी स्पीड या वगैरह जो कुछ भी लगे कि ज़्यादा है या जो है तो उसे कमेंट करके ज़रूर बताएं। यानी the number of supplementary units in SI system, यानी एसआई सिस्टम में सप्लीमेंट्री Units की संख्या कितनी होती है। तो एसआई सिस्टम में सप्लीमेंट्री यूनिट की संख्या दो होती है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर नाइन है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्य एसआई प्रणाली संक्षिप्त रूप है, the abbreviated form of SI system at international level. तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number four, system international de unit, system international de units आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं कि पदार्थ की मात्रा का एसआई मात्रक क्या है, यानी the SI unit of amount of substance is mole, जो कि आपके ऑप्शन नंबर थर्ड में है। ओहो, चलिए आप ऑप्शन नंबर थर्ड देख लीजिएगा, मोल है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, कैंडेला एसआई मात्रक है, candela is the SI unit of, candela is the SI unit of luminous intensity, जो कि आपके ऑप्शन नंबर फोर में शो हो रहा है। समय का एसआई मात्रक क्या है, the SI unit of time is second, SI unit of time is second. अब फ्रेंड्स आप इन क्वेश्चन से मुझे जज मत करना, क्योंकि नोट्स में जितने भी क्वेश्चन हैं ईजी होंगे, मॉडरेट होंगे, फिर हार्ड होंगे, डिफिकल्ट होंगे, तो ये सारे क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, क्योंकि अभी इजी वाला सेक्शन चल रहा है तो इसलिए इजी इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, और ये सब क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में डायरेक्ट रूप से पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि निम्न में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है, which of the following pair does not match. तो लंबाई का मीटर, विद्युत धारा का एम्पियर होता है, विद्युत धारा का ओम नहीं होता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। अब देख लो यहाँ पे फिर से मुझसे गड़बड़ हो रही है, कोई दिक्कत नहीं, ऑप्शन नंबर टू आप कर लेना। एम्पियर का एसआई मात्रक है, यानी ampere is the SI unit of. यहाँ पे आपके दो ऑप्शन हो रहे हैं, आगे ऑप्शन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का एम्पियर किसका एसआई यूनिट है, तो एम्पियर विद्युत धारा का एसआई यूनिट है, यानी इलेक्ट्रिक करंट का एसआई यूनिट है एम्पियर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मूल मात्रक अन्य मात्रक पर डैश, यानी the fundamental unit dash upon other unit, यानी fundamental unit does not upon other unit. Question number sixteen है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपका क्षेत्रफल का एसआई मात्रक है, the SI unit of area is, area का एसआई यूनिट क्या है, तो एरिया का एसआई यूनिट हो जाएगा आपका मीटर स्क्वायर। घन मीटर एसआई मात्रक है, सेवनटीन है क्वेश्चन आपका, cube metre is the SI unit of, cube metre is the SI unit of volume का आपका एसआई यूनिट हो जाएगा। क्यूब मीटर किसका, वॉल्यूम का आपका एसआई यूनिट हो जाएगा, यानी आयतन का। क्वेश्चन नंबर एटीन है, त्वरण का एसआई मात्रक क्या है, तो त्वरण का एसआई मात्रक तो सबको पता है, एक छोटे छोटे बच्चे को पता है कि metre per second square is the SI unit of acceleration.
मीटर पर सेकेंड किसका एसआई यूनिट है? तो मीटर पर सेकेंड आपका वेलोसिटी का भी एसआई यूनिट है और मीटर पर सेकेंड आपका स्पीड का भी एसआई यूनिट है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, उपयुक्त वन एंड टू, यानी both one and two. Question number twenty है, तरंग संख्या का एसआई मात्रक क्या है? The SI unit of wave number is, यानी वेव नंबर का एसआई मात्रक क्या है? तो per metre is the SI unit of wave number. Question number twenty one है कि the the SI unit of angular velocity, यानी एंगुलर वेलोसिटी का एसआई मात्रक क्या है? तो एंगुलर वेलोसिटी का एसआई मात्रक हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा third, radian per second. Radian per second is the SI unit of angular velocity. तो फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Question number twelve, sorry twenty two, kilogram प्रति घन मीटर एसआई मात्रक है। Kilogram per cube metre is the SI unit of, तो KG per metre cube is the SI unit of density. आप सबको पता है कि KG per metre cube density का एसआई यूनिट होता है। रेखीय संवेग का एसआई यूनिट क्या है? यानी the SI unit of linear momentum is kilogram per metre second, kilogram metre per second, kilogram metre प्रति सेकेंड लीनियर मोमेंटम का एसआई यूनिट है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, न्यूटन एसआई मात्रक है। Newton is the SI unit of, newton is the SI unit of force, आप सबको पता है। आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या है? The SI unit of frequency is equal to hertz. Question number twenty six है, पास्कल निम्न में से किसका एसआई मात्रक है? तो पास्कल आपका प्रेशर का एसआई मात्रक होता है। Pascal is the SI unit of pressure, option number third. Joule निम्न में से किसका मात्रक है? Joule is the SI unit of which of the following. तो कार्य का यानी वर्क का भी एसआई यूनिट जूल होता है, एनर्जी का भी एसआई यूनिट जूल होता है, heat of amount of heat का भी एसआई यूनिट जूल होता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number four, joule is the SI unit of all of above. अगला बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या है? तो विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक आपका हो जाएगा वाट। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक है the SI unit of electric charge is equal to coulomb. Coulomb आपका एसआई यूनिट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, समतल कोण का एसआई मात्रक क्या है? यानी the SI unit of plane angle is equal to, तो radian is the SI unit of plane angle. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न निम्न में से संपूरक मात्रक है। Which of the following is a supplementary unit. तो सप्लीमेंट्री यूनिट कौन है? तो रेडियन और स्टेरेडियन आपका दोनों सप्लीमेंट्री यूनिट है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number third, both one and two. Question number thirty two है, स्टेरेडियन निम्न में से किसका मात्रक है? तो steradian is the SI unit of, steradian is the SI unit of solid angle, जो कि आपके ऑप्शन नंबर फोर में है और आपका ऑप्शन नंबर फोर है यहाँ पे।
ये देख लो आप, अरे सॉरी। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं। केजी पर मीटर क्यूब किसका एसआई मात्रक है? तो केजी पर मीटर क्यूब तो आपका डेंसिटी का भी एसआई मात्रक है और मास डेंसिटी का भी एसआई मात्रक है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा both one and two, option number third. KG metre per second निम्न में से किसका एसआई मात्रक है? यानी KG metre per second is the SI unit of which of the following. तो राइट आंसर हो जाएगा आपका लीनियर मोमेंटम का एसआई यूनिट है केजी मीटर पर सेकेंड, आपने ऊपर देखा था। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? यानी the SI unit of pressure is equal to, the SI unit of pressure is equal to KG per metre per second square, KG per metre second square, option number third आपका हो जाएगा थर्टी फाइव का answer. Question number forty thirty six है, निम्न में से वोल्ट किसका मात्रक है? Volt is the SI unit of which of the following. तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का भी एसआई यूनिट आपका वोल्ट है और पोटेंशियल डिफरेंस का भी एसआई यूनिट वोल्ट है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का भी एसआई यूनिट वोल्ट है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ एबव। थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर फोर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, आवेश आवेग का एसआई मात्रक निम्न में से कौन है? Which of the following is the SI unit of impulse, which of the following is the SI unit of impulse. तो newton second is the SI unit of impulse. गुरुत्वाकर्षण नियतांक यानी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का एसआई यूनिट क्या है? The SI unit of gravitational constant is dash, the SI unit of gravitational constant is dash. तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। यहाँ पे आपको ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी का वैल्यू भी लिख रखा है मैंने, जब मैंने स्टडी कर रहा था, तो G is equal to six point six seven into ten raise to the power minus eleven आपका जी का वैल्यू होता है, जो कि आपको याद कर लेनी चाहिए, डायरेक्ट आपके एग्जाम में आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, निम्न में से कौन बल का सीजीएस मात्रक है? Which of the following is the CGS unit of force, which of the following is the CGS unit of force. तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number third, dyne is the CGS unit of force. Question number forty है, वन नैनोमीटर किसके बराबर होता है? एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one, ten raise to the power minus nine के बराबर होता है। वन माइक्रोमीटर बराबर होता है, one micrometer is equal to, one micrometer is equal to, तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option number third, ten raise to the power minus six metre. One micrometer ten raise to the power minus six metre के इक्वल टू होता है, बराबर होता है। वन पीको बराबर होता है, यानी one pico is equal to, one pico किसके बराबर होता है? तो वन पीको आपका बराबर होता है option number one, ten raise to the power minus twelve के इज इक्वल टू होता है वन पीको।
आगे है क्वेश्चन नंबर 43, वन फर्मी बराबर होता है, one fermi is equal to, one fermi is equal to आपका राइट आंसर हो जाएगा option number third ten raise to power fifteen metre के इस बराबर होता है वन फर्मी। क्वेश्चन नंबर 44 है, वन एंगस्ट्रम बराबर होता है, यानी one angstrom is equal to, one angstrom is equal to ten raise to the power ten me, ten raise to the power minus ten metre, ten raise to the power minus ten metre one angstrom का वैल्यू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45 है कि प्रकाश वर्ष की इकाई है, प्रकाश वर्ष इकाई है। ओ ओ मेरी पीडीएफ यहीं तक थी, तो चलिए मैं इसका बता देता हूँ क्वेश्चन नंबर 45 की। तो क्वेश्चन नंबर 45 का राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश वर्ष is a light year is the unit of distance. Light year किसका यूनिट है? डिस्टेंस का लाइट ईयर यूनिट है। आप टाइम मत समझना, डिस्टेंस का लाइट ईयर यूनिट होता है। तो फ्रेंड्स आज मैंने आपको 1 से लेकर 45 तक क्वेश्चन कराया, कल मैं आपको पूरे 45 से लेकर 100 तक क्वेश्चन कराकर इस चैप्टर को एंड कर दूंगा। उसके बाद आपका स्केलर एंड वेक्टर स्टार्ट होगा। तो फ्रेंड्स आपको यह वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताना, वीडियो में जो भी एरर हो उसे भी लिखना। और फ्रेंड्स आप मेरे इंग्लिश के सेशन को भी जरूर ज्वाइन करना, इंग्लिश के सेशन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपके air force X Y navy S S R double S सब ग्रुप के लिए, इन सारे ग्रुप के लिए इंग्लिश का सेशन इंपॉर्टेंट है। और वीडियो में जो भी एरर लगे उसे जरूर बताना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने इंग्लिश वाले सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।